हेलो दोस्तों, होप कि आप सभी अच्छे होंगे। आज हमारे डिस्कशन का टॉपिक है UGC-NET जो दिसंबर साइकिल है उसका जो ग्यारह तारीख का पेपर होने वाला है political science का, उसके बारे में कौन-कौन से डूज हैं और कौन-कौन से डोंट्स हैं, यानी ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो हमें करनी है और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो हमें अवॉइड करनी है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक रहेगा कि हम अपने मार्क्स को 10 प्लस इंक्रीज कैसे कर सकते हैं, 10 प्लस मार्क्स कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, जिससे कि जो अभी नेट नहीं क्वालिफाई कर पा रहे हैं वो उनका नेट हो जाए और जो जेआरएफ के लिए रह जा रहे हैं वो अपना जेआरएफ क्लियर कर लें। क्यों? क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका मुश्किल से 4 से 5 क्वेश्चन में हर बार नेट रह जाता है और 4 ही 5 क्वेश्चन से जेआरएफ रह जाता है। ये मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल सकता हूँ क्योंकि मेरा भी यही हुआ, हाल हुआ था। तो ये है। और इस समय अंतिम दिनों में किस प्रकार अपने आप को मोटिवेट रखें और मैं क्या करता था इस टाइम पे, ये भी आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो ये छोटा सा वीडियो होने वाला है जिस पर मैं आपके साथ कुछ चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ। तो दोस्तों, अभी तक आपकी तैयारी लगभग हो गई होगी और आप अपने रिवीजन के अंतिम चरण में होंगे, रिवीजन के अंतिम चरण में होंगे। लेकिन कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं, हमारे पास 10 यूनिट्स हैं, तो भले ही हर यूनिट का नंबर, अ, हर, हर यूनिट से ये मतलब, अ, आयोग द्वारा बता दिया गया है कि 10 क्वेश्चन ही पूछे जाएँगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि 10 क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, क्यों? क्योंकि कुछ टॉपिक्स या कुछ, अ, जो यूनिट्स हैं वो ओवरलैपिंग है और कुछ यूनिट्स पर आयोग का फोकस ज़्यादा रहता है। तो उनमें से जो पहली यूनिट है वो वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर्स की यूनिट है, जिस पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। और अगर आपका ये तैयार है फिर भी मैं आपको एडवाइस करूँगा कि इसको आप एक बार, एक बार और अच्छे से पढ़ें। क्यों? क्योंकि अगर आप वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर्स को अच्छी तरह से पढ़ लेंगे तो मुझे नहीं लगता कि आपको यूनिट 1 में बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। क्यों? क्योंकि फॉर एग्जांपल अगर एक टॉपिक है यहाँ पर यूनिट फर्स्ट में लिबर्टी और दूसरा है लिबरलिज्म, लिबरलिज्म, तो अगर ये दो टॉपिक है हमारे पास और हमने वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर्स को अच्छे से पढ़ा हुआ है, किसको? जे एस मिल को हमने अच्छे से पढ़ा हुआ है, हमने सॉरी पहले तो लॉक आएँगे, पर लॉक को हमने पढ़ा है, जे एस मिल को पढ़ा है, बेंथम को पढ़ा है। अगर हमने इन थिंकर्सों को पढ़ रखा है, उनके कॉन्सेप्ट को पढ़ रखा है, तो यही चीज़ें बार बार घूम घूम के घूम घूम के लिबर्टी और लिबरलिज्म में आएँगी। इसमें हम लोगों ने, और जो इसमें पॉजिटिव लिबरलिज्म के थिंकर हैं for example T H Green, तो उनके बारे में भी अगर आप अच्छे से इनका अध्ययन किए हैं, जो कि हमारे टॉपिक में हैं भी, तो लिबरलिज्म के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते दिखेंगे आपको। क्यों? क्योंकि रॉल्स के माध्यम से भी आप जो मॉडर्न लिबरलिज्म का कॉन्सेप्ट है, है ना, उसको भी देख लेंगे। और जो हम लोग, अ, हयाक और फ्रीडमैन को पढ़ते हैं, उसमें से जो न्यू लिबरलिज्म है उसको देख लेंगे। तो अगर आपका थिंकर्स वाला पोर्शन क्लियर है तो यूनिट वन आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी प्रकार आपको जो वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर हैं और साथ में इंडियन पॉलिटिकल थिंकर्स को भी इग्नोर नहीं करना है। क्यों? क्योंकि ये इन टॉपिक्स से मैंने जो अपने छः अटेम्प्टों में मैंने जो अनुभव किया है कि इन टॉपिक्स से आपको भले दस दिया गया है, लेकिन इसमें आपको कम से कम बारह से तेरह क्वेश्चन देखने को मिल जाएँगे। बारह से तेरह क्वेश्चन इसमें से देखने को मिल जाएँगे और ऐसा ही है, आप पेपर मिला के देख लीजिएगा, ऐसा ही है, हर बार ही ऐसा होता है। तो ये दो चीज़ें आपको बहुत अच्छे से करनी है और आप इसमें से तीन यूनिट या लगभग तीन यूनिट का डिवीज़न तो आपका हो ही जाएगा। फिर जो महत्वपूर्ण यूनिट है वो है यूनिट सेवन, जिसमें इसमें क्या दिया हुआ है, जिसमें हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ते हैं। तो जिसमें हम लोग इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ते हैं, तो क्यों मैं इतना फोकस कर रहा हूँ कि आपको ये वाली यूनिट पर ज़्यादा फोकस करना है, क्यों? क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन आते हैं, यहाँ से क्वेश्चन आसान नहीं आते हैं, यहाँ से क्वेश्चन ट्रिकी आते हैं और यहाँ से क्वेश्चन अच्छे लेवल के आते हैं, हाई लेवल के क्वेश्चन आते हैं। तो अगर आपको पॉलिटी की अच्छी जानकारी है तो थोड़ा सा उसको और पोस्ट अप करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपको कठिन मिलेंगे, सरल क्वेश्चन यहाँ से नहीं मिलने वाले। लेकिन एक फ़ायदा है ये यूनिट अच्छे से तैयार करने का। क्या फ़ायदा है कि अगर आपने इस यूनिट को दिलो जान से तैयार कर लिया तो आपको फिर नौवीं और दसवीं यूनिट में काम करने की ज़रूरत बहुत ज़्यादा, सॉरी आठवीं और दसवीं यूनिट में बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत नहीं। आठवीं यूनिट में जो पॉलिटिकल प्रोसेसेस का कॉन्सेप्ट है उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा फिर काम करने की ज़रूरत नहीं है। और टेन यूनिट में तो पूरा करंट अफेयर है और थोड़ा बहुत पॉलिटी से ही, मतलब जो पॉलिटी है जिसमें हम लोग बेसिकली गवर्नेंस का पार्ट कहते हैं, वहीं से टेन यूनिट बना दी गई है। टेन यूनिट कोई अलग नहीं है जो सात यूनिट से अलग, वो उसका एक सेक्शन ही है जिसे दस यूनिट का नाम दे दिया गया है। और पॉलिटिकल प्रोसेस से भी बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं जो डायरेक्टली यूनिट सेवन के होते हैं। तो ये बात है। फिर थोड़ा सा इसमें एक जो और महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसमें जो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, क्योंकि जो political science है उसमें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है वो सीधे सीधे थोड़ा सा इसको जो कैंडिडेट हैं वो इसको मिस कर जाते हैं और यहीं पर गलती हो जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ से दस क्वेश्चन आते हैं और दस में आप अपने प्रीवियस नॉलेज के आधार पर तीन चार क्वेश्चन तो कर लेंगे, लेकिन दस क्वेश्चन यहाँ से अगर कोई बच्चा है जो कि अच्छा इसको पढ़ा हुआ है तो वो मार्जिन ले जाएगा आपसे सात या आठ क्वेश्चन, और आप यहाँ पर उसको फिर फॉलो नहीं कर पाएँगे। तो इसको थोड़ा सा सरसरी निगाह से इसको भी देखना ज़रूरी रहेगा ये यूनिट। तो दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण यूनिट्स हैं जिनको आपको हल करना है। और, और ऐसी कौन सी चीज़ है, डोंट्स क्या आपको नहीं करना है। तो पैनिक तो सबसे पहले नहीं करना है, पैनिक नहीं करना है।
पहली चीज़ कि अगर आप पैनिक कर देंगे तो सब कुछ बिगड़ जाएगा, बनते हुए क्वेश्चन आप गलत कर देंगे। और हमेशा याद रखिएगा कि हमारा सिलेक्शन क्यों रुकता है, हमारा सिलेक्शन ना बनते हुए क्वेश्चनों से नहीं रुकता है, क्योंकि जो क्वेश्चन हार्ड है, जो क्वेश्चन कठिन है, वो तो सबके लिए कठिन है। हमारा सिलेक्शन रुकता है जब हम लोग ईजी क्वेश्चन गलत करके आ जाते हैं। तो पैनिक नहीं करना है परीक्षा हॉल में जाते समय, या अभी भी पैनिक नहीं करना है। अभी भी आपके पास आज पाँच तारीख है, अभी भी आपके पास कम से कम पाँच दिन तो हैं ही, पाँच दिन आप बहुत कुछ कर सकते हैं और कम से कम टॉपिक उसको रिवाइज तो कर ही सकते हैं। फिर आपने अभी तक कम से कम अगर तीन बार रिवीजन नहीं किया है और इसके आप सोच रहे हैं कि हम पेपर देंगे, तो फिर आप हंड्रेड परसेंट आप फेल होने वाले हैं। क्यों? क्योंकि आपकी रिवीजन का ये पैटर्न होना चाहिए कि कोई भी टॉपिक आप तीन बार तो कम से कम रिवीजन करके जाएं। जो फर्स्ट हैंड वाले बच्चे हैं उनके लिए ये बात बोली जा रही है। तो ये है। फिर आपको बहुत ज़्यादा लोड अब नहीं लेना है। इतना करने के बाद आपको अब आपको जो सेवेंटी और थर्टी के रेशियो पर काम करना है। तो आपको सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन ऐसे होंगे, अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की है तो सेवेंटी सिक्सटी फाइव से सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपसे हिट होंगे, है ना। लेकिन यहाँ भी आप इसका जो रेशियो आएगा एवरेज, वो साठ क्वेश्चन ही यहाँ से सही होंगे। तो तीस क्वेश्चन आपको इसमें से आपको खेलना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आप ब्लाइंड गेस नहीं मारेंगे, ब्लाइंड गेस नहीं मारेंगे, कैलकुलेटेड रिस्क लिया जाएगा। हालांकि इसमें कैलकुलेटेड रिस्क क्या है, क्योंकि माइनस मार्किंग है नहीं, लेकिन फिर भी कैलकुलेटेड जो होता है ना कि एक प्रकार से आप एक तो ब्लाइंड गेस आप मार रहे हैं, दूसरा आप ऐसे गेस मार रहे हैं जिसमें प्रोबेबिलिटी है, है ना, कि क्वेश्चन फिफ्टी फिफ्टी हो, है ना, तो फिफ्टी फिफ्टी वाले क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। हालांकि अटेम्प्ट तो सभी क्वेश्चन करने हैं, लेकिन जो गेस होगा इंटेलिजेंस गेस होगा, इंटेलिजेंस गेस होगा, ना कि ब्लाइंड गेस होगा। तो ये थोड़ा सा आपको रेशियो बचा के रखना है। और मैं तो यही सजेस्ट करूंगा कि आप पहले अपना political science का पेपर, political science का पेपर पूरा कर लें। क्यों? क्योंकि एक बार अगर ये सौ क्वेश्चन आपके हाथ में आ गए और यहाँ से आप सेवेंटी प्लस क्वेश्चन की लीड ले लिए, तो फिर पेपर फर्स्ट में आपको केवल औपचारिकता करनी है तीस प्लस क्वेश्चन की, बस। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा और क्या रहता है, कभी-कभी political science का पेपर लेंदी आ जाता है, जैसे कि पिछली बार हुआ था जून में, तो जून दो हज़ार तेईस में, तो ये हार्ड पेपर भी था पहली बात, दूसरी बात लेंदी पेपर भी था। तो लेंदी पेपर है और अगर इसमें मैथ के क्वेश्चन आते हैं फर्स्ट पेपर में, तो अगर वहाँ आप फंस गए तो फिर ये पेपर तो गया काम से। तो इसके जो दो घंटे हैं, चाहे पहले दो चाहे बाद में दो, क्योंकि ये पेपर आपका क्या है, ये आपका स्ट्रांग है, है ना। फर्स्ट पेपर दस में से आठ बच्चों का सही नहीं होता है, है ना। दो लोगों को ना कहो ठीक है, उनका तो अब कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन आठ बच्चों का, दस में से आठ बच्चों का पेपर ये सही नहीं रहता है, है ना। तो जो सब्जेक्ट वाले क्वेश्चन हैं उनको आप पहले करें, मेरी यही एडवाइस है। बाकी तो फिर आप स्वयं अपने निर्णय ले ही सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बताने वाला था। हाँ, अंतिम अंतिम में थोड़ा सा थिंकर्स को, थिंकर्स पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, थिंकर्स प्लस उनके कॉन्सेप्ट्स को, क्योंकि यहाँ से ही बहुत सारे क्वेश्चन पूछ लेता है। और मैं आशा करता हूँ कि आप लोग पी वाई क्यूज हल कर चुके होंगे, क्योंकि यहाँ से मान लीजिएगा कम से कम बीस से तीस परसेंट क्वेश्चन यहीं से रखे हैं, सीधे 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 तो नहीं, पर मतलब अगर उनको अच्छे से एनालाइज किया जाए क्वेश्चन को तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। तो ठीक है, यही मेरी कुछ आपको टिप्स थी। मेरा अभी जून दो हज़ार तेईस में जे आर एफ हुआ है दोस्तों, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो जान लीजिए। और ये जो आ, ये जो एडवाइसेस हैं ये आपको ज़रूर परीक्षा हाल में मदद करेंगी। और मैंने अपने चैनल में बहुत सारे कोर्स भी चला रखे थे जिसमें मैंने राजेश मिश्रा सर की बुक को कवर किया था। हालांकि बहुत दिनों से बहुत सारे वीडियो नहीं आए हैं, इसका कारण था कि व्यस्तता थी कुछ और व्यवस्थाएं कुछ थी नहीं, क्योंकि मेरा ट्रांसफ़र हो गया था और मुझे दूसरी जगह आना पड़ गया, तो इस चक्कर में यहाँ पर वो व्यवस्थाएं नहीं थी, इसलिए वीडियो नहीं बन पाया। तो ठीक है, अभी आप लोग इतना करिए और मुझे आशा है कि आप लोग इसमें अच्छा करेंगे। और ठीक है, best of luck, thank you, thank you very much for discussion.